जय श्री कृष्णा दोस्तों, B.S sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, सावन का महीना बहुत ही पावन पवित्र माना जाता है। चतुर्मास में देखिए भगवान शंकर का और शिव परिवार का पूजन किया जाता है। अगर सावन के महीने में विशेष रूप से अगर आपको स्वप्न में या प्रत्यक्ष रूप से ये वस्तु दिखाई देती हैं तो बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है कि शीघ्र ही आपके घर में खुशियाँ आने वाली हैं, आपकी मनोकामना पूरी होने वाली है। दोस्तों, सावन के महीने में अगर आप कोई भी उपाय कर रहे हैं तो ये अगर संकेत आपको मिलते हैं तो ये यकीन मानिए आपकी जो मनोकामना है वो शीघ्र ही पूरी होने वाली है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको जानकारी दे रहे हैं कि सावन के महीने में अगर आपको ये शुभ संकेत मिलते हैं तो शीघ्र ही आपको खुशियाँ मिलने वाली है, पुत्र धन की प्राप्ति होने वाली है। दोस्तों, उसकी जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब अवश्य ही कर ले, बगल में बेल आइकन को दबा दें जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। दोस्तों, सावन के महीने में अगर आप स्वप्न में या प्रत्यक्ष रूप से आप आपको ये चीज़ें दिखाई देती हैं तो ये बहुत ही शुभ माना जाता है। दोस्तों, अगर आपको सावन के महीने में स्वप्न में कोई देवी देवता दिखाई देते हैं या उनकी प्रतिमा दिखाई देती है तो बहुत ही श्रेष्ठ संकेत माना जाता है, शुभ संकेत माना जाता है कि शीघ्र ही आपके घर में खुशियाँ आने वाली हैं। दोस्तों, अगर आपको स्वप्न में मंदिर दिखाई दे रहा है या आप खुद पूजा करते हुए देख रहे हैं या शिवलिंग दिखाई दे रहा है या फिर पारद शिवलिंग देख रहे हैं, डमरू देख रहे हैं या त्रिशूल दिखाई देता है तो ये बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है कि शीघ्र ही आपकी कोई मनोकामना पूरी होने वाली है या आप किसी परेशानी से जूझ रहे हैं तो शीघ्र ही आपको उससे छुटकारा मिलने वाला है। दोस्तों, सावन के महीने में अगर आपको सर्प दिखाई देता है यानी सांप दिखाई देता है तो यह भी बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है। दोस्तों, अगर सांप मतलब सुनहरे रंग का हो तो शीघ्र ही आपको धन की प्राप्ति होने वाली है। देखिए, सांप का आपका पीछा करना या काटना देखना यह अशुभ माना जाता है, लेकिन आपको स्वप्न में या फिर आपको प्रत्यक्ष रूप से, क्योंकि देखिए सावन में बरसात का मौसम भी है और इस समय पर देखिए सांप निकलते भी हैं, अगर आपको प्रत्यक्ष रूप से दिखाई भी देता है तो ये बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है, धन आगमन का संकेत माना जाता है कि शीघ्र ही आपको कोई खुशी मिलने वाली है। दोस्तों, मरा हुआ सांप देखना या फिर आपका पीछा कर रहा है या काटते हुए देखना ये शुभ नहीं माना जाता। इसी तरह से दोस्तों, अगर आपको स्वप्न में देखिए भगवान शंकर से संबंधित वस्तु दिखाई देती हैं, जैसे बेल पत्र दिखाई देता है या आंकड़े का फूल दिखाई देता है या रुद्राक्ष दिखाई देता है तो यह बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है। इसी तरह से अगर आपको देखिए कोई फल दिखाई दे, जैसे कि धतूरे का फल या बेल फल दिखाई दे तो यह भी बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है। या फलों से लदा हुआ कोई वृक्ष दिखाई दे या बगीचा दिखाई दे तो यह बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है कि शीघ्र ही आपके घर में खुशियां आने वाली हैं। अगर विशेष रूप से अगर आपको फल दिखाई देता है, चाहे वो जटा वाला नारियल हो, श्रीफल हो, जिसे बेटे का स्वरूप माना जाता है, तो आपको शीघ्र ही संतान की प्राप्ति हो सकती है और संतान के रूप में आपको पुत्र की प्राप्ति भी हो सकती है।
इसी तरह से दोस्तों, अगर आपको सुबह सुबह कहीं आप निकल रहे हैं या फिर आपको स्वप्न में देखिए दूध से भरा हुआ बर्तन या दूध से संबंधित दही भी दिखाई देती है तो बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है। या आप बाहर कहीं निकल रहे हैं और आपके सामने कोई मतलब दूध का बर्तन या पात्र या दही से भरा हुआ कोई पात्र आ जाता है तो यह भी बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है। विशेष रूप से सावन के महीने में क्योंकि दूध देखिए पुत्र का स्वरूप माना जाता है तो यह बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है कि शीघ्र ही आपके घर में पुत्र संतान की आगमन होने वाला है। दोस्तों, ऐसे ही अगर आपको स्वप्न में देखिए हाथी दिखाई देता है या फिर गणेश जी की प्रतिमा दिखाई देती है या उनकी छाया छवि दिखाई देती है तो यह बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है कि आपके घर में बहुत ही जल्द खुशियाँ आने वाली हैं। दोस्तों, सावन के महीने में अगर आप देखिए पूजा कर रहे हैं या फिर आपको सुबह सुबह मतलब घंटियों की शंख की आवाज़ सुनाई देती है तो यह बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है। अगर स्वप्न में आपको देखिए डमरू या फिर डमरू की ध्वनि दिखाई देती है या फिर कोई पूजा करते हुए फूल गिरता है या फूल दिखाई देता है, जैसे आंकड़े का फूल, धतूरे का फूल या फिर आपको भगवान शंकर को अर्पित की जाने वाले कोई भी फूल दिखाई देता है तो ये बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है। माना जाता है कि शीघ्र ही आपके दुखों का अंत होने वाला है, आपकी कोई मनोकामना पूरी होने वाली है। इसी तरह से दोस्तों, अगर आप स्वप्न में देखिए, अगर छिपकलियों का जोड़ा देखते हैं तो ये माना जाता है कि आपको शीघ्र ही मतलब संतान की प्राप्ति होने वाली है। अगर आप केवल एक छिपकली देखते हैं या आपके घर के मंदिर में अगर छिपकली दिखाई देती है तो यह माता लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है कि शीघ्र ही आपको धन की प्राप्ति होने वाली है या फिर कहीं आपका धन फंसा हुआ है तो वो आपको प्राप्त होने वाला है। दोस्तों, सावन के महीने में अगर आपको भगवान शंकर से संबंधित कोई भी वस्तु या आप स्वप्न में देखिए दीपक दिखाई दे रहा है तो ये समझ लीजिए कि आपके जीवन का जो अंधकार है बहुत ही शीघ्र वो मिटने वाला है और आपके जीवन में उजाला आने वाला है, खुशियाँ आने वाली हैं और आपकी मनोकामना पूरी होने वाली है। दोस्तों, ये स्वप्न अगर आपको देखिए सावन के महीने में विशेष रूप से अगर एक या दो संकेत भी, ये शुभ संकेत जो माने जाते हैं अगर दिखाई देते हैं तो शीघ्र ही आपकी मनोकामना पूरी होने वाली है, भगवान शंकर का आपको आशीर्वाद मिलने वाला है। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक अवश्य करिएगा। आप सभी को जय श्री कृष्णा।